Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे स्टॉक के ऊपर जहां पे कि एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। जैसे जैसे नेक्स्ट वीक से मार्केट बाउंस बैक करना स्टार्ट करेगा, इन सभी स्टॉक्स में एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। उसके पीछे का क्या वजह है, क्या लॉजिक है, क्यों इन सभी स्टॉक्स में एक तेजी देखने को मिल सकता है, कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होने वाला है, सभी पॉइंट्स के ऊपर हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। वीडियो को आराम से लास्ट तक देखिए तो आपको भी सभी पॉइंट्स क्लियर हो जाएगा। तो चलिए एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर देखेंगे तो प्री, अ, जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उस दिन अमेरिकन मार्केट में एक अच्छा तेजी देखने को मिला, यानी कि फ्राइडे के सेशन में डाउ जोन्स 0.8% के तेजी के साथ क्लोज हुआ है, नैस्डैक 1.22% के तेजी के साथ और एस एन पी 500 0.9% के तेजी के साथ क्लोज हुआ है। तो एक अच्छा तेजी अमेरिकन मार्केट में देखने को मिला और इसका इफेक्ट जो है हम लोगों को मंडे के ट्रेडिंग सेशन में इंडिया में देखने को मिल सकता है, क्योंकि ग्लोबली अगर सेंटिमेंट यहाँ पे बूस्ट होता है, अगर कुछ आपको नहीं किया जाता है, इसराइल और ईरान के बीच में कुछ वॉर एस्केलेट नहीं होता है, तो फिर इसका इफेक्ट जो है डेफिनेटली हम लोगों को पॉजिटिवली मिलने वाला है। तो चलिए इसके ऊपर हम लोग डिटेल में बात करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, क्योंकि अगर आप जुड़ेंगे तो यहाँ पे आपका ही बेनिफिट मिलेगा। रेगुलर बेसिस में हम लोग ऐसे स्टॉक्स को शेयर करते रहते हैं जहाँ पे कि एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है, कोई इंपॉर्टेंट जोन बाउंस, अ, आपको रीटेस्ट हो रहा है, किसी इंपॉर्टेंट जोन को जो है स्टॉक आपको अप्रोच कर रहा है, कोई इंपॉर्टेंट चार्ट पैटर्न का ब्रेकआउट हो रहा है, तो सभी तरह के लेवल्स जो है हम लोग यहाँ पे पोस्ट करते रहते हैं, जिससे कि आपको एक आइडिया मिलता रहेगा। इनकेस अगर आप खुद से एक्टिव नहीं रह सकते हैं मार्केट में, क्योंकि आप जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं या कोई और कमिटमेंट के साथ बिजी हैं, तो फिर जो है आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस होने वाला है, क्या टारगेट होने वाला है, कहाँ पे हम लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे, कहाँ पे पार्शियल प्रॉफिट को बुक करेंगे, क्या हम लोगों का पोजीशन साइजिंग होने वाला है, क्या हम लोगों का जो है आपको रिस्क मैनेजमेंट होने वाला है। एवरीथिंग आपको डिटेल में बताया जाएगा, जिससे कि आप इजीली ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सारा डिटेल जो है टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है।
और TELEGRAM GROUP का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए बात कर लेते हैं स्टॉक के ऊपर। सबसे पहला स्टॉक है COCHIN SHIPYARD। COCHIN SHIPYARD में बहुत से लोग जो है आपको ऊपर के लेवल से स्टक हुए हैं। 13% की गिरावट के साथ जो है आपको लास्ट वन मंथ में ट्रेड कर रहा है और लास्ट सिक्स मंथ में अगर बात करेंगे एक अच्छे गिरावट के बाद भी ऊपर के लेवल से अगर बात करेंगे तो तकरीबन जो है 50% का गिरावट देखने को मिल चुका है, लेकिन फिर भी स्टॉक अभी भी 53.5% के तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है, क्योंकि तो एक बहुत ही जबरदस्त तेजी हम लोगों को देखने को इस स्टॉक में मिला था। आ जाते हैं चार्ट्स के ऊपर। लगातार अगर देखेंगे 2979.45 का स्टॉक ने हाई लगाया था और उसके बाद से इस स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पे अगर देखेंगे जितने भी लोग इस चैनल से लगातार जुड़े हुए हैं उनको याद होगा जैसे ही स्टॉक जो है ऊपर की साइड में 2500, 2600 इन सभी लेवल्स को क्रॉस करना स्टार्ट किया था, मैंने आपको वार्न किया था इस स्टॉक में आपको इमीडिएट बाइंग नहीं करना चाहिए। उसके पीछे का सिंपल वजह है जो यहाँ पे अगर देखेंगे एक वर्टिकल राइज और उसके बाद एक वर्टिकल फॉल। कभी भी स्टॉक मार्केट में मैं आप लोगों के साथ कई टाइम शेयर कर चुका हूँ, कभी भी स्टॉक में, स्टॉक मार्केट में वर्टिकल मूव सस्टेन नहीं करता है, नो मैटर कितना भी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल कंपनी हो, एक शार्प राइज कभी भी सस्टेन नहीं करता है। इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे तो आगे बहुत सारे स्टॉक्स में ट्रैप होने से बच जाएंगे। स्टॉक एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन के पास ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो स्टॉक के लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है ये है आपको 1600 से 1650, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है और इसी सपोर्ट जोन पे बना है एक पिन बार कैंडल। इसके साथ ही अगर हम लोग देखेंगे तो ऊपर के लेवल से एक रेसिस्टेंस है और ये रेसिस्टेंस है ट्रेंड लाइन का। तो यहाँ पे आपको लेवल्स मिल गया, नीचे की साइड में सपोर्ट है हॉरिजॉन्टल और ऊपर की साइड में रेसिस्टेंस है ट्रेंड लाइन का। बस आपको यहाँ पे वेट करना है इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट का। एक बार ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर इस स्टॉक में जो है हम लोगों को एक अच्छा तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। स्टॉक जो है 2750, 3000 इन सभी लेवल्स की तरफ मूव कर सकता है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है स्टॉक को ब्रेकआउट करना। तो जब तक स्टॉक ब्रेकआउट नहीं करता है आपको पेशेंस के साथ इसको वॉच करना है। ब्रेकआउट कंफर्म हो जाता है ट्रेंड लाइन के ऊपर तभी आपको एंट्री लेना है। इनकेस अगर आपके पास ऑलरेडी पोजीशन है और आपने ऊपर के लेवल पे ले लिया है और आपको एवरेज करना है तो फिर आप ब्रेकआउट के बाद अपने पोजीशन को एवरेज भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे, नेक्स्ट स्टॉक है जस्ट डायल। जस्ट डायल के शेयर में अगर देखेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टॉक है। मार्केट लगातार फाइव ट्रेडिंग सेशन से फॉल कर रहा है और स्टॉक में जो है लगातार फाइव ट्रेडिंग सेशन से अपने लेवल्स को होल्ड कर रहा है। स्टॉक में एक गिरावट हम लोगों को देखने को मिल चुका है, ऊपर के लेवल से स्टॉक ऑलरेडी यहाँ पे करेक्ट हो चुका है। ट्रेंड लाइन का यहाँ पे ब्रेकआउट कंफर्म हो चुका है। स्टॉक ने एक इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन किया है, यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन दिख रहा है और स्टॉक जो है एक सपोर्ट लेवल पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो इस जोन से स्टॉक जो है अभी पहले भी बाउंस किया है और अभी भी यहाँ पे बाउंस करता हुआ दिख रहा है। ऊपर की साइड में जो एक रेसिस्टेंस स्टॉक फेस कर रहा है, ये रेसिस्टेंस है आपको 1225 का जोन। इस जोन के ऊपर अगर सस्टेन करना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि प्रीवियस टू ट्रेडिंग सेशन से लगातार स्टॉक इस लेवल को ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है बट ब्रेकआउट हो नहीं रहा है। अगर इस लेवल को क्रॉस कर जाता है तो फिर जस्ट डायल में एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है और स्टॉक जो है वापस से 1383 के लेवल तक जा सकता है। यानी कि एक शार्प तेजी इस स्टॉक में जो है हम लोगों को तकरीबन 200 पॉइंट तक का भी देखने को मिल सकता है। तो उसके लिए ज़रूरी है 1225 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट होने का। ब्रेकआउट हो जाएगा तो एक जो है यहाँ पे हम लोगों को चैनल पैटर्न का भी ब्रेकआउट दिखेगा, साथ ही साथ जो है ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट ऑलरेडी हो ही चुका है, तो इस स्टॉक में एक अच्छा बाइंग मोमेंटम ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। थर्ड स्टॉक की बात करेंगे, थर्ड स्टॉक है ONGC। ONGC के शेयर में अगर देखेंगे तो इस स्टॉक में भी, इस स्टॉक ने भी आपको इस गिरावट में पार्टिसिपेट नहीं किया। उसके पीछे का रीजन ये है, जो अदर ओएमसी कंपनी को अगर हम लोग देखेंगे तो वो सभी जो है आपको क्रूड ऑयल को परचेज करके रिफाइन करके सेल करता है। ओएनजीसी को फायदा होता है जब भी क्रूड ऑयल चढ़ता है, यानी कि क्रूड ऑयल आपको बढ़ता है, तो इस ओएनजीसी को इसका फायदा होता है। उसके पीछे का वजह है जो ओएनजीसी जो है खुद, खुद एक ऑयल प्रोड्यूसिंग आपको कंपनी है, तो इस वजह से जो है ओएनजीसी के शेयर में आपको ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिल रहा है। स्टॉक एक ट्रेंड लाइन रेसिस्टेंस के पास ट्रेड कर रहा है, साथ ही साथ एक हॉरिजॉन्टल रेसिस्टेंस है 302 का। बस वेट करना है इस लेवल के ब्रेकआउट होने का। एक बार ये लेवल ब्रेकआउट हो जाता है ऊपर की साइड में 302, तो फिर इस स्टॉक में हम लोगों को 330, इसके ऊपर 350 तक का भी लेवल देखने को मिल सकता है। काफ़ी लोग आपको बार-बार क्वेश्चन करते हैं इस गिरावट में कौन से स्टॉक को बाय करें, तो इतने सारे स्टॉक्स मैं लेवल्स के साथ दे रहा हूं, इस चीज़ को आप जाके खुद से रिसर्च करिए और उसके बाद जो है खुद से आप पोजीशन ले सकते हैं। और लास्ट स्टॉक की अगर बात करेंगे, लास्ट स्टॉक है AARNAV. AARNAV के शेयर में अगर देखेंगे, एक बीएसई लिस्टेड कंपनी है। यहाँ पे एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट पहले देखने को मिला। 2020 के बाद स्टॉक जो है आपको जुलाई मंथ में फर्स्ट टाइम फिफ्टी रुपीज़ के लेवल के ऊपर सस्टेन किया। उसके बाद अगर देखेंगे तो अगेन जो है यहाँ पे हम लोगों को वापस से एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। स्टॉक जो है अप्रैल 2022 के बाद फर्स्ट टाइम 67 के लेवल पे आपको क्लोज हुआ है। लास्ट टाइम जो क्लोज हुआ था वो हुआ था आपको 66.7 पे। इसके ऊपर में स्टॉक क्लोज हुआ है तो एक अच्छा तेजी इस स्टॉक में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टॉक ऊपर की साइड में 107 और इसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर इस स्टॉक में जो है 175 और फिर 200 का भी लेवल देखने को मिल सकता है। तो इन सभी स्टॉक्स को आप अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और इसके ऊपर जो है खुद से रिसर्च करके आप एंट्री ले सकते हैं। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।